है है लो फ्रेंड्स दीस इस विजयराज पूस्पन वेलकम टू लर्नर आइस वाई वी आर पी जैसा कि आप रूज पढ़ते हैं और गनीत का प्रती दिन आपको वीडियो भी पराप्त होता है जो की बेसिक मैथ है जो की कम्टिशन में भी काफी काम आ तो मैं आपको सारे चिप्टर का एके करके जो बेसिक मेथड़े उस अब पढ़ा रहा हूं और बाद में एडवांस भी पढ़ाऊंगा लेकिन आपसे मैं अगरा करता हूं कि आप सबसे पहले बिना एस्किप की वे वीडियो देखेगा और जब आपको लगे कि वीडियो काम क के बारे में देखिए एकिपमनी है क्या इसके थोड़ सा जाना जाय कहता है कि अगीखमांग खू मैं जोता है वह हमारे अंक गनित का मुलभूत सिधान न समुक्षप् हेता कि दो अलग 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 राष्यों का जो अनुपात होता है अगर वा बराबर होता है तो उसी को हम लोग क्या कहते हैं उशी को हम लोग कहते हैं चारी जो संकल्प्ना है वाव समानुपात परधारित है तो इससे दो रूप में हम लोग ब्यक्त करेंगे कितने रूप में ब्यक्त करेंगे दो रूपों में एक परेंगे अनुकर्मानुपाति नियम और दूसरा परेंगे ब्यूत कर्मानुपाति नियम अनुकर्मानुपाति और दूसरा होता है ब्यूत कर्मानुपा पर भाव परे तो उसको हम लोग करते समानु पाति यानि किसी भी बस्तू के गए मात्रा बढ़ जाए तो मुल भी बढ़ेगा मालिजिये दो केजी आप चावल खड़िते हैं और पांच केजी खड़िते हैं किया मुल पर पर भाववित परेगा कि न परेगा पर भाव अब अनुकर्मानुपाती नियम में क्या होगा तो अनुकर्मानुपाती नियम में कहता है कि एक के मुल बढ़ने पर यानि किसी भी पदार्थ का जब मुल बढ़ रहा है इसका मतलब है कि उसकी बस्तु का वजन जो है भार भी है मात्रा भी है वह भी बढ़ जाएगा यानि म पात्रा को बढ़ाने से क्या होती है। तो ध्यान लखेगा अनुकर्मानुपाती नियम्स जाने से पहले हम एक एक नियम का सिंपल नियम जानेंगे। जैसे कोस्टन से हमें स्टार्ट करते हैं और कोस्टन आपके पास है कि यदि ध्यान दीजेगा यदि 6 केलो का मुल माल लिजे कि कितना है 10 रुप्या है ठीक है तो तीन दर्जन केलो का मुल क्या होगा केलो का मुल क्या होगा देखिए अनुकर्मानुपाती के बनाने का नियम भी समझ ले क्योंकि जब आपको बियुत कर्मानुपाती का आएगा चाब बिलो अगर आपको बिलो मानुपाती का नियम आएगा तो दोनों में कर्फ्यूज हो जाएगा देखिए अनुकर्मानुपा मत्रा बढ़ेगा तो अनुकर्माणु पाती नियम का नुख से अगी नियम को कि का जाम यतान यू पनाएंग और शुच्ट नुखंट नियम से लिएंगे तो कई सब्सक्राइब करें गर्षाओ मत्राइब रबले ऊब इसलों मेंस उस्तुरण मुल कितना रुपया है मुल 10 रुपया है यही ना आपका अच्छा गौर कीजे तो एक केला का मुल निका लिएगा तो जादा होगा कि कम होगा कम होगा यानि 10 रुपया में 6 केला मिलता है तो एक केला का दाम तो 10 बटा चो हो जाएगा आपको निकालना है कितने केले का मुल तीन दरजन एक दरजन में कितने केले होते हैं बार तो तो तीन दरजन में कितने हो जाएंगे 36 यानि 36 केला कर निकालिए अब आप ही बताए एक केला कदा में 10 बड़े चो तो 36 केला कदा में तो जादा होगा 36 यानि क्या रुपया में आ जाएगा शाठ रुपया यह तो सिंपल मेथड है लेकिन हम लोग थोड़ा सा एडवांस मेथड बनाते हैं जो की कहलाता है अनुकर्मानुपाती बिधि नए अब बिधी में देखे यह सेकेंड मेथड है मेथड नंबर शेकेंड देखे अब इसक केला का दाम है क्या रुपया दस रुपया चा केले का दाम है दस रुपया तो पूछा कितना 36 केले का दाम बताई ऐसे न पूछा है और यहां पर बीच में समानुपात लगा देते हैं क्योंकि जब मात्रा बरहेगा तो मुल बरहेगा मात्रा बरहेगा तो मुल बरहेगा य यह अनुकर्मानुपाती में है, तो कैसे बनेगा, हम पर चुके आप लोग कि बाहर से बाहर को गुना करना है, कर दी, और अंदर से अंदर को गुना करना है, यही ने समानुपात में होगा, आप सोचिए, यहां से इसका भैलू निकालना है, तो कैसे निकलेगा, दस गुने कितना रुपया हो जाएगा साथ तो कितना असानी से बन जाएगा लेकिन ये तभी बनेगा जब आप क्या करेंगे अनुकर्मानुपाती वाला नियम पालन करे यानि आप मातरा जब बढ़ाए किसी बस्तू का तो मुल भी क्या होना चाहिए बरना चाहिए और मातरा को घटान पर मुल क्या होना चाहिए घटना चाहिए अगर यह पालन करता है तो आप इस समानुपात नियम लगाएंगे अन्य था नहीं लगाएंगे तो सबसे पहले आप इसका स्क्रीन सोट ले लिजे और एक और चीज़ समझेगा ग्यात की जाने वाली रासी को दायत रफ लिखेगा और फिर एक बस्तू का मान ग्यात करते हैं और अंत में उतनी काय का मान ग्यात करते हैं जितनी पूछी गई है और पर्थम बायत रफ वाली नगालाासी भाग में तथा अन गुना में हो जाती है नैगो इस विधी से भी आप क्वेस्टण को क्या कर सकते है श्वलब कर अनु क्या करती है आशानी होती है एक और भीधी अगर चाहते थो मैं शिखा सकता हूं और उसको भी हम लोग चीखे ले तो ज्यादा बेहतर होगा नहीं लेकिन ज्यादा मेथड भी सिखने से आपको ज्यादा फैदा होने वाला नहीं है तो मेथड थिरी भी चाहते हो तो हम सिखा देते हैं मेथड नमबर तीन भी देखते मेथड नमबर तीन आएàyे method 3 की भी बात कर ही ले कैसे बनाएगे इस तरीके question को method 3 काता है कि पहले मातरा को रख़िए केला है मातरा कितना है 6 है और 36 है उसके बाद रख़िए मुल को मुल कितना है 10 और इसमें दिया है क्या कुछ नहीं तीर ऐसे चला है नीचे भाह है उसको रखा जाए उपर तो तीर के पास यहां देखे कौन है एकस है तो उपर रख दिये तता बिना तीर वाली संख्या कहां रखी जाए नीचे इस तरीके से इसमें भी तीर वाली संख्या उपर और बिना तीर वाली संख्या नीचे छो से काटेगा छे बार एकस बरावर छो ये नीचे तो कहां चला जाएगा उपर यानि 10 को 6 से गुना कर देजेगा तो कितना हो जाएगा 60 हो जाएगा ठीक है तो इस विधी से भी आप इस परकार के प्रशन को हल कर शकते हैं तो अगर समझ में आ गया है तो अब हम लोग कुछ ऐसे कोस्चन परेंगे जो कि आपका बिलोमा नुपाती नियम पर अधारित होगा तो ध्यान दिजे अनुकर्मा नुपाती का बिपिरित जो होता है वो बिलोमा नुपाती होता है अनुकर्मा नुपाती नियम में आपने क्या सीखा अनुकर्मानुपाति नियम में आपने सीखा कि मातरा को बढ़ाने से मुल क्या होगा मातरा को घटाने से मुल भी क्या होगा घटेगा लेकिन बिलोमानुपाति नियम में कहेगा उल्टा मातरा बढ़ेगा तो मुल घटेगा और मात्रा घटेगा तो मुल बढ़ेगा यानि दो रासियां परसपर बिलो मानु पाती कहे जाती है यदि किसी एक रासी में बिर्धी या कमी होने पर दूसरी रासी घटे या बढ़े अर्थात बिप्रित परभाव पढ़े जैसे वाहन की चाल बढ़ने पर दूरी तै करने म समय कम लगेगा नहीं समझने बात को जब वाहन को ज़्यादा तेजी से चलाएगा तो समय ज़्यादा लएगा कि कम लएगा कम लेगा और जब सुलो गती से जाएगा तो समय ज़्यादा लएगा तो अब हम लोग उसी प्राधारित एक कोस्चन से मुलाकात करते हैं कोस्चन है कि पंद्रा मजदूर एक पानी की टंकी को बारा दिन में बना कर पूरा कर लेते हैं द्यां दिजिए कोस्चन पर कर आए कि पंद्रा मजदूर एक पानी की टंकी को कितना दिन में बना देता है बारा दिन में बना कर पूरा कर लेते हैं तो उसी टंकी को कितना दिनों में पूरा करेंगे कितना दिनों में पूरा करेंगे आप ही बताईए बता सकते हैं आप ही बताईए जब पंद्रा मजदूर बारा दिन में बना देता है तो बीस मजदूर को बनाने में कम समय लेया कि जादा लगेगा कम लगेगा उल्टा चला है न तो देखें मेथर कैसे बनाईएगा सो देखें पंद्रा मजदूर कितना दिन में बनाता है बीस दिन में समानुपात समानुपात मने होता है बराबर तो कहता है कि बीस मजदूर यहां पे आपने क्या लिखा है मजदूर और यहां पे लिखा है दीन तो यहां पर पहले कोन आएगा मजदूर आना चाहिए 15 मजदूर एक पानी की टंकी को कितना दिन में बनाता है 12 दिन में यह है हमारा मजदूर यह हमारा क्या है मजदूर है आप गौर किजिए यही है यही आपका अब सुरुवात हो रहा है अब क्या करेगा अनुकर्मानुपाती में तो ऐसे लिखते हैं हम लोग यह 15 मजदूर 12 दिन में पुरा करेगा लेकिन जब विलोमानुपाती आएगा तो तो क्या किजेगा आप मजदूर के साथ क्या रखेगा मजदूर को और दीन के साथ किसको रखेगा दीन को रखेगा बस यही कहानी है इसमें अनुकर्मानुपाती में क्या होता है जब मात्रा बरहा तो मुल बरहा तो आपने दोनों को दो किस्म का रखा, नहीं रखे, जैसे पाँच कलम का मुल है दस रुपया, तो आपने पहले पाँच रखा तब मुल रखा, नहीं, लेकिन जब आपका बिलोमारू पाती हो, मतलब मातरा बढ़ने से क्या हो जाए, मुल में कमी आ जाए, या घट कम होने स बढ़ जा उल्टा जैसे पंद्रह मस्दूर बारा दिन में बना कर पुरा करेगा टंकी को तो क्या बीस मस्दूर ज़ादा लेगा कि कम लेगा देख रहे हो मस्दूर बढहा तो दीन कमा कि बढ़ा उल्टा चला है न? तो उल्टा वाले में एक रंग को एक साथ रखना है, मजदूर को मजदूर के साथ और दीन को पहले रखे हो, इसका न? पंदरा मजदूर कहा है दिन में पुड़ा करता है? अब यहां सोचो, इसको रखे हो कहां पे? सुरू में रख रखे हो, तो गौर कि पहले तो किसको पूछ रहा है बताएए बीस मजदूर कितना दिन में पुरा करेगा मालिजे के बीस मजदूर कितना दिन में पुरा करेगा एकस दिन में और यह 15 मजदूर कितना दिन एक्स तब 15 गुने 12 अब 20 कहां चलाएगा निच्चे पांतिये 15 पांचा का 20 अचारतिये 12 यानि एक्स का जो भैलू आएगा कितना जाएगा यानि कई दिन में पूरा हो जाएगा नौ दिन में पूरा हो जाएगा फिर से सुना जाएगा यही कोस्टन में दम है अगर बिलो मान उपाती का केसा है तो दोनों मजदूर को एक साथ दिन को एक साथ रखना है लेकिन इसमें थोरा सा दिमाग लगाना है जिसका मजदूर उसी का दिन होना चाहिए बगल में इसका मजदूर इसका, लेकिन इसमें अगर आपको ज़्यादा परसानी हो रहा है, तो ऐसा करिए, मजदूर और दीन को बराबर कर देजे, मजदूर दीन वन, मजदूर टू, दीन, टू किजे, अब देखें आपे, पहला मजदूर क्या दिन में? 15 दिन में क्या काम करता है? 12 काम और दूसरा कितना मजदूर है? 20 मजदूर कितना दिन में पूरा करेगा? पता नहीं है यह आसान भी आपको पड़ेगा मजदूर दिन को गुना कि ओ में क्या करते थे? बटा करते थे उसमें क्या करते थे बटा और इसमें क्या करते हो गुना विलोबानुपाती में गुना अनुकर्मानुपाती में बटा भाग तो अब तो बन गया पंदरा गुने क्योंकि इसमें ज्यादा दिमाग लगाना पड़ेगा उल्टा पुल्टा हो जाएगा तो इसको आसानी से बन दिन में तो 15 मजदूर 12 दिन में और 20 मजदूर कितना दिन में एकस दिन में बात का तम दुनों को गुना कर दिये आप यह कोस्तन इस रहता है जैसे रहता कि छो कलम का दाम है दस रुपईया तो पांच कलम का दाम हमको बताईए ऐसे नहीं कोस्तन तो अगर आप लिख देते चो गुने दौस अबराबर पांच गुने एक स्थे गुलत हो जाता समझ गये क्यों क्यों कि जब कलम का कलम का अगर मातरा बरहेगा तो दाम क्या हो जाएगा बढ़ जाएगा ना चो कलम का दाम है दस रुपया तो आठ कलम का दाम तो जादा होगा उल्टा नहीं नहीं हु समझे कि नहीं छोड़िए बाद में अच्छा से समझ लिजिए गए कंफ्यूजन हो जाएगा बस एक चीज याद रखे कि बिलोमा अनुपाती में दोनों को गुणा के रूप में रखना है और अनुकर्मा नुपाती में दोनों को इस रूप में रखना है बस इतना ही समझे बिलोमा और अनुकर्मा नुपाती क्या होता है वीडियो पीछे करके एक बार देख लिजिए आपको समझ में आ जाएगा कई बार आपको बता दिया गया है अनुकर्मानुपाती हुआ होता है जैसे मानू कि हम तुमको दो मुंगरी मारे तो ज्यादा असर होगा कि कौम अ लगेगा जदा दिन कमा था सरी मज़दूर को कम किये ता दीन बरहा की घटा उल्टा हो रहा है कि नहीं आयमें क्या हो रहा है एक मुंगरी अगो बलाँसर दू मुंगरी तो जदा बलाँसर आता च्हों कलम ख़़़़़ देता दसे में गाटेगा और दूसरा को बाधी गाट जाएगा अपोजिट होगा तो बिलोमानुपाती में गुना के रूप में चलिएगा अनुकरमानुपाती में अनुपात के रूप में भाग के रूप कि तो ध्यान दीजे सबसे पहले हमको यह बताई कि कौन इसमें अनुकर्मानुपाती हो अगा और कौन भिलोमा तो क्रों बनाएंगा आप ही बताए दू बटा तीन गंटा में कउड़ों टोक्री बनता है ऐस लिश Um फ्र समझे इस तूरु जादा बनेगा इनुकर्मानुपाहिए कि व्यूत कर्माणुपाहिए अनुकर्मानुपाति क्योंकि जब घंटा बढ़ा तो टोक्रियों क्या हो जाएगा बढ़ रहा है दुन्नों चा घंटा अनुकर्मानुपाति का नीम हमने क्या खाए भाग यानि दो बटा तीन अब बटा में एक टोक्री अब बराबर साथ पुर्णांक एक बटा दो अब बटा में टोकरी टोकरी तो ना है भाग दे दिये तो यह तीन कहां चल लाएगा नीचे पुर्णाग तो लिए गता साथ दूनी चौदा एक कितना होता है पंद्रा बटा दू तो दू कहां चल लाएगा नीचे आएगा किना आएगा साथ दूनी चौदा एक पंद्रा बटा दू हो गा, हिए दू हो गा तो लिए नीचे ना आगे तीरचा गुना करने आता है ना इसको कड़िए इससे तो दू गुने दू एक फंद्रा गुने तीन ऐसी न हो गा एक सबारावड, 15 या पहें तालीस भटा महें दूदु नी, चार, यानि देख लीज, एगारह पुर्णांक, एक बटे, चार टोकरी बनाएगा यानि को एको टोकरी बनाएगा हो इक हो जाएगा एक आरगो टोकरी या एको चोथाई टोकरी बनके रूख जाएगा नहीं समझें यह में समझना क्या है दो बाटा तीन घंटा में कर टोकरी बना तो टाइम बर गया कि घट गया तो टाइम बर गया तो टोक जब ऐसा होता तो इसको अनुकर्मानुपाति करते हैं, आनुकर्मानुपाति में भाग, याने दो बटा तीन घंटा में एक टोकरी, तो साथ पुनांक एक बटा दो घंटा में कतना टोकरी, क्या आपको पता है। अब तीन है निच्चा ता कहां चलाया इसको पुनांक तो रही है साथ दूनी चौदा एक पंदरा बटा दो तो पंदरा उपर अदू कहां अक्रोस गुना करने नहीं आता है क्या अई पैंदरत या पैंतालिस अब बटा में कितना हो गया चार हो गया लेकिन हमने कर दिया गल कर्मानुपाति तो बाहर से बाहर गुना अंदर से अंदर गुना तो दो बटा तीन गुने होता एक्स नहीं एक गुने होता साथ पुनांक एक बटा दो तहीं कितना हो जाता यह होता दू बटा तीन गुने एक्स नहीं और यह हो जाता पंदरा बटे दो तो एक्स जाता उपपर उपड़से कहा था क्या कोई फर्क परेगा कि दो कातना 45 वद्टे II blessed Black Capital chance मैंने गलती किया है क्या है शाहिए तो है ऐसे बना यह शाहिए ऐसे बनाइं अनुकर्मानुपाति का मतलब होता है बटा अनुकर्मानुपाति का मतलब क्या होता है बोलिए कहीं समस्या है तो कहीं समस्या है कुछ नहीं किये हैं बटा में दोनों को कर दीजी आंसर आ जाएगा अनुकर्मानुपाति में और अराम से देखें बोड़ पर समझ में आएगा अब इसको समझें एक मान चीतर में एक मान चीतर में अगला कर देख्यें, एक मान चीतर में या दि जीरो दासमलाब 8 cm, आठ कीलोमीटर वा का स्थविक दूरी को दिकाता है या नि जीरो दा समलाब 8 cm कितना दूरी को दिखाएगा आफी बताइए जब 0.08 cm किलोमेटर को दिखाता है तो जब सेंटीमेटर बढ़ गया तो का दूरी घटेगा कि बढ़ेगा एतना दूर एतना बताता तई एतना दुर होगा तई एतना नार बताएगा मतलब जीतना बढ़ाएगा बढ़ेगा एहोता आνुकर्मानुपाती है आनुकर्मानुपाती में तो दिमागे नहीं लगाना है दोनों को क्या कर दीजिये बटा यानि भाग और 80.5 अब बटा में क्या एक्स ऐसी ने बना येगा अनु कर्मानुपाती अगर इब्यूत कर्मानुपाती वला रहता तो दोनों को क्या करते गूना बराबर गूना तो क्रॉस गुना कीजिए ऐसे भी दसमलब से दसमलब भी क्या हो जाएगा कैंसील हो जाएगा और यह हो जाएगा ऐसे और यह एक दसमल वाट एक तो नीचे क्रॉस गुना करने आता है इसको इससे गुना कर जी आठ गुने 10 एक्स बराबर आठ सो पांच आगुने कितना अठ आचासी तो कितना हो जाएगा X का बैलो निकालना है तो 805 गुने 88 आई कहां चलाएगा दूनोओ नीचे कार दिजे आठ से कट्टी गाएगारा बार नहीं और कटने का मुन कर रहा है नहीं कटिए तहाँसान होगा क्योंकि नीचे जब 0 रहा तो मत कटी गाँचे जिरु मुथ जो रहा तो मत कटी एगार अ पांच पांच बाटा में दॉस एक उना जीरो नीचे कितना जीरो है तो इधर से कयां गिली जे एक यानि कितना किलोमेटर को दिखाएगा अच्छा एक और कोश्टन देगे तो बताइए आठ मजदूर करता है ता आठ मजदूर को ज्यादा समयलेगा कि कम समयलेगा तो मजदूर बरहा तो दीन घटेगा की बढ़ेगा घटेगा उल्टा चला जब दीन बरहा तो दीन भी तो क्या न चाहिए था जब दीन बरहा तो मजदूर अगर बढ़ जाता तो अनु कर्मानु पाती जब मजदूर बरहा और दीनों बढ़ जाता तो अनु कर्मानु पाती लेकिन यहाँ पे मजदूर बरहा लेकिन दीन क्या हो गया तो बिलो मानु पाती या ब्यूत कर्मानु पाती और जब वियुद कर्मानुपाति तो हमने सीधा काया क्या कर लिजेगा गुना करिएगा चो मजदूर काया दिन में करता है पंदरा दिन में तो आठ मजदूर कतना दिन में करेगा डायरेक्ट गुना कर दिये एमें करते थे बटा एमें करते हैं गुना तो कितना हो जगा चो गुने 15 बटा में 8 तो दूतिये 6 अदूचा का 8 तो 15 तिया 45 बटा 4 यहीं न होगा समझ में आया अनुकर्मानुपाति और ब्यूत कर्मानुपाति यही है अंतर अनुकर्मानुपाति में बटा मिलाईएगा और ब्यूत कर्मानुपाति में गुना जाते हो कि और स्टेंडर को सन मिले कभी कभी जो था कापी लंबा को सन रहता जैसे पांच ब्यक्ति पांच दिन में पांच टोकिरिया बंग बुनता है और को सन आगे और दे दे कि छे आदमी चर्ट टोकिरिक बुनने में कितने दिन लगाएंगे तो अब बढ़ेगा तो पर जरूर प्रेस के जिगा जिससे अगला वीडियो जो मैं लेकर रहा हूं काफी इंपोर्टेंट वीडियो है जिससे काफी कोस्टन्स भी आपको पूछे जाते हैं यह तो सब बना लेता है लेकिन उसमें थोड़ा सा आपके जानकारी के जूरत होती है तो फिर मिलते हैं एक और वीडियो के साथ तब तक टेक क्यर बाई बाई थैंक्स पर वाचिंग हूं